भाई Realme और Redmi ये दोनों brand ऐसे हैं कि अगर mid range की बात कर रहे हैं एंट्री सेग्मेंट की बात कर रहे हैं तो दोनों ही brand एक से एक phone लेके आते हैं और जबरदस टककर दोनों के अंदर रहती है अब ये टककर और भी घमासान होने वाली है क्योंकि अपर mid range की बात करूँ या flagship killer की बात करूँ flagship killer इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि specification होगी flagship level की और price होगा 20,000 के आसपास दोनों ही phone जो हैं जबरदस होने वाले हैं मैं बताने वाला हूँ दोनों phone कौन से होने वाले हैं Redmi का जो है X-series का phone नहीं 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 एक सीरीज नहीं क्योंकि मैं clear आपको बतायता हूँ बहुत सारे YouTubers ने वीडियो बनाये है कि Redmi का X phone आने वाला है तो इस वीडियो में आपको मैं confirm करेता हूँ उस phone का नाम X नहीं होगा अब जो भी नाम होगा वो 14 मेरी को phone launch हो रहा है date भी मैंने आपको बता दी है वो आप देख लीजेगा लेकिन specification जो है वो कमाल दवाल होने वाली है Qualcomm Snapdragon 855 8GB का processor उसकंदर आपको मिलने वाला है 8GB की RAM और 128GB की storage आपको मिलने वाली है 48MP का आपको rear camera मिलेगा मज़े triple rear camera आपको देखने हो मिल जाएगा 48MP प्लस 8MP प्लस 16MP और 4000MHz की आपको battery देखने हो मिल जाएगी कमाल दमाल ये phone होने वाला है लेकिन वो Qualcomm Snapdragon 855 के साथ नहीं आएगा हला कि काफी सारे लोगों ने बोला था कि Realme Pro भी आने वाला है दोस्तों ये भी सचाए है कि Realme Pro भी आएगा लेकिन अभी इतनी जल्दी नहीं आने वाला है हला कि उसके नदर भी आपको Qualcomm Snapdragon 855 मिलने वाला है लेकिन अभी मैं बात करूँगा Realme X के बारे में और Realme X के अंदर आपको Snapdragon 730 का processor देखने को मिल जाएगा साथ ये अगर बाकी configuration की बात करने तो इसके आपको 3 variant देखने को मिलेंगे 6 GB RAM 64 GB storage वाला 8 GB RAM 128 GB storage वाला और 8 GB RAM 256 GB storage वाला और तीनों का जो price है ना दोस्तों वो 16,000, 18,000 और 20,000 इसके आसपास होने वाला है तो धमाका मचने वाला है कि इस range के अंदर क्योंकि आपको AMOLED screen देखने को मिल जाएगी इसके अंदर आपको in-display fingerprint देखने को मिलने वाला है और साथ ही आपको pop-up selfie camera देखने को मिल जाएगा 32 MP का और जो आप कमी बोल रहे थे कि Redmi Note 7 Pro के अंदर आपको 48 MP का camera देखने को मिला तो अब आपको Realme X के अंदर भी 48 MP camera देखने को मिलने वाला है इसके अंदर भी आपको triple rear camera देखने को मिल जाएगा और एक advantage आपको मिलने वाली है 30 vote का charger आपको मिल सकता है inside the box तो दोस्तो बहुत ही जबरदस ज़य जग होने वाली है दोनों ही brands के अंदर 20,000 के आसपास की range के अंदर बहुत ही जबरस धमाके होने वाले हैं मैं बेसब्री से इंतिजार कर रहा हूं क्या आप भी बेसब्री से अंतिजार कर लें इन दोनों फोन का नीचे कॉमेंट मुझे जरूर लिखके बताएगा और आपकी कौन सी रेंज होगी जिसके लिए आप जाना चाहेंगे 20,000 से नीचे की 16, 18, 20 वाली या 25,000 के नीचे की रेंज की लाइक कर दीजिए और चाल को सब्स्राइब कर दीजिए क्योंकि इसी तरीके की वीडियोज और यूट्यूब से रेलेटिड में आपका आफे सारी वीडियोज आपके लेके आता है रहता हूँ मिलता हूँ आपसे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के अंदर